जोहार, मैं @AnandKumar और आप देख रहे हैं Jan-Man Ki Baat। दोस्तों, झारखंड वर्ष 2000 में बिहार से अलग होकर नया राज्य बना था और केंद्र में Atal bihari vajpayee की राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन यानी एनडीए की सरकार थी। भारतीय जनता पार्टी फील गुड के नारे के साथ-साथ झारखंड के साथ तीन अलग राज्यों यानी छत्तीसगढ़ और उत्तरांचल राज्य के गठन का श्रेय लेने की कोशिश करते हुए लोकसभा का यह चुनाव लड़ रही थी। झारखंड भाजपा का गढ़ माना जाता रहा है, BJP भी उसको अपना गढ़ मानती है। 1996 के आम चुनाव में इस इलाके की कुल 14 सीटों में से 13 पर भाजपा ने जीत हासिल की थी। 1998 के लोकसभा चुनाव में 14 में से 12 सीटों पर BJP को कामयाबी मिली। 1999 के लोकसभा चुनाव में भी 14 में से 11 सीटें भाजपा के ही खाते में गई थी, लेकिन अलग झारखंड राज्य बनाने और झारखंड में साढ़े तीन वर्षों से शासन करने के बाद 2004 के लोकसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी झारखंड में सिर्फ एक सीट पर सिमट गई। दोस्तों जी हाँ, 14 में सिर्फ एक सीट आई 2004 में BJP को, और वह अकेली सीट थी कोडरमा की संसदीय सीट, और जीतने वाले उम्मीदवार थे राज्य के प्रथम मुख्यमंत्री रहे और वर्तमान में झारखंड भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष Babulal marandi। दोस्तों, कोडरमा सीट अनारक्षित सीट है और यहाँ से Babulal marandi चुनाव जीते थे। और दिलचस्प बात यह रही थी कि इसी कोडरमा सीट से सटे हजारीबाग संसदीय क्षेत्र से अटल जी की राजग सरकार में वित्त और विदेश मंत्री रहे यशवंत सिन्हा लगभग 1,05,000 वोटों से चुनाव हार गए थे। उन्हें भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी यानी सीपीआई के भुवनेश्वर प्रसाद मेहता ने हरा दिया था। मेहता को एनडीए विरोधी दलों ने भी समर्थन दिया था। 5 बार सांसद रहे भाजपा के वरिष्ठ नेता और केंद्र सरकार में कई बार मंत्री रह चुके कड़िया मुंडा भी झारखंड के खूंटी लोकसभा क्षेत्र से चुनाव हार गए। अटल सरकार में ही मंत्री रही भाजपा की रीता वर्मा धनबाद से चुनाव हार गई थी। इतना ही नहीं दोस्तों, इस रांची लोकसभा क्षेत्र से भारतीय जनता पार्टी के रामटहल चौधरी चौथी बार वर्ष 1999 में 2,44,000 वोटों से विजयी हुए थे। उन्हें Congress उम्मीदवार सुबोधकांत सहाय ने हरा दिया था। तो दोस्तों, 2004 का लोकसभा चुनाव जहां भारतीय जनता पार्टी के लिए सदमा था, वहीं लगभग 8 साल के बाद Congress ने झारखंड में फिर से अपने पैर जमाए थे। हालांकि Congress और झारखंड मुक्ति मोर्चा ने गठबंधन बनाकर झारखंड में चुनाव लड़ा था और Congress ने 14 में से 6 सीटें जीती थी और झारखंड मुक्ति मोर्चा को 4 सीटों पर जीत मिली थी। 2 सीटों पर राष्ट्रीय जनता दल और एक सीट पर सीपीआई को विजय मिली थी। इसके पहले 1999 में हुए लोकसभा चुनाव में Congress को दो और राष्ट्रीय जनता दल को एक सीट मिली थी और उस साल झारखंड मुक्ति मोर्चा का खाता तक नहीं खुल पाया था। 2004 का साल लालू प्रसाद के राष्ट्रीय जनता दल के लिए अच्छा रहा था और उनके दोनों प्रत्याशी पलामू और चतरा संसदीय सीट से चुनाव जीत गए थे। 2004 से 2009 के लोकसभा के कार्यकाल में तीन उपचुनाव भी हुए थे दोस्तों। 2007 में ही दो उपचुनाव हुए। जमशेदपुर से JMM के सांसद सुनील महतो के नक्सलियों ने हत्या कर दी और उसके बाद वहां उपचुनाव हुआ। झारखंड मुक्ति मोर्चा ने सुनील महतो की पत्नी सुमन महतो को चुनाव मैदान में उतारा और वे चुनाव जीत गई। इसी तरह पलामू के राजद सांसद मनोज कुमार भुइयां पैसे लेकर सवाल पूछने के कारण संसद की सदस्यता से अयोग्य करार दिए गए और 2007 में पलामू में उपचुनाव हुआ और राजद के ही घूरन राम चुनाव जीतकर आए। इस तरह इन दोनों सीटों पर झारखंड मुक्ति मोर्चा और राजद का कब्जा बरकरार रहा, लेकिन कोडरमा सीट पर दोस्तों उलटफेर हो गया। कोडरमा सीट से भारतीय जनता पार्टी के सांसद Babulal marandi ने 2006 में भारतीय जनता पार्टी को छोड़ दिया और झारखंड विकास मोर्चा नाम से एक नई पार्टी बनाई। उसी साल यानी 2006 में कोडरमा सीट पर उपचुनाव हुआ और Babulal marandi वहां से दोबारा चुनाव जीत गए, लेकिन इस बार वे निर्दलीय उम्मीदवार के रूप में जीते। यानी जहां पलामू और जमशेदपुर में जीतने वाली पार्टी वही रही, यानी झारखंड मुक्ति मोर्चा और RJD, मगर उसके सांसद बदल गए, चेहरे बदल गए, लेकिन कोडरमा में चेहरा वही रहा, यानी Babulal marandi ही चुनाव जीते, लेकिन पार्टी बदल गई। और इसी के साथ भारतीय जनता पार्टी ने झारखंड से अपना एकमात्र सांसद भी गंवा दिया। यानी 2006 से 2009 तक झारखंड से भाजपा का कोई भी सांसद लोकसभा में नहीं रहा। यानी भाजपा एक ही टर्म में 2004 से 2009 के टर्म में एक सीट से जीरो पर आ गई। झारखंड से भाजपा के ऐसे सफाई की कल्पना तो Congress और झारखंड मुक्ति मोर्चा भी नहीं थी, उन्हें भी उम्मीद नहीं थी कि BJP जीरो सीटों पर आ जाएगी। चुनाव से पहले झारखंड के राजनीतिक विश्लेषकों का, राजनीतिक पंडितों का कहना था कि कम से कम पांच छह सीटें भारतीय जनता पार्टी जीत लेगी, क्योंकि Congress बिखरी हुई थी और 1999 में झारखंड मुक्ति मोर्चा एक सीट भी जीतने में विफल रहा था। भारतीय जनता पार्टी प्रचार प्रसार में झारखंड में भी चुस्त और सक्रिय थी, लेकिन सारे के सारे अनुमान गलत साबित हुए। तो दोस्तों 2014 का लोकसभा चुनाव और 2019 का लोकसभा चुनाव झारखंड में जब हुआ तो भारतीय जनता पार्टी और एनडीए के दोनों टर्म में 12-12 सांसद चुनाव जीते हैं।
2024 का आने वाला लोकसभा चुनाव एनडीए और इंडिया अलायंस के बीच होगा और इस बार झारखंड में राष्ट्रीय मुद्दों के अलावा 1932 का खतियान, कुर्मी को एसटी दर्जा दिए जाने की मांग, पंचायत आरक्षण, सरकारी नौकरियों में जो भर्तियां नहीं हो रही हैं वो मामले और बाहरी और भीतरी के सवाल प्रमुख होंगे। कौन सा गठबंधन भारी पड़ेगा, इस पर आप अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिएगा, आप अपनी राय जरूर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगले वीडियो में मुलाकात होगी, तब तक इजाजत दीजिए। धन्यवाद, नमस्कार।